omshanti. तेरह नवंबर की श्रोतान में सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं, श्रेष्ठ प्राप्तियों के प्रत्यक्ष फल द्वारा सदा खुशहाल रहने वाले एवरहेल्दी भवा। सदा खुशहाल रहने वाले एवरहेल्दी भवा। संगम युग पर अभी अभी किया और अभी अभी श्रेष्ठ प्राप्ति की अनुभव हुई। कोई अच्छे कर्म किए और अभी आपको श्रेष्ठ प्राप्ति की अनुभव हुई। यही है प्रत्यक्ष फल। सबसे श्रेष्ठ फल है समीपता का अनुभव होना, परमात्मा से समीप महसूस करना, समीपता का अनुभव होना। जिसमें कहते हैं brahmakumaris में हमें बहुत सारी चीज़ें हमें त्यागनी पड़ती हैं। खान पान में त्यागना पड़ता है, आदतें त्यागनी पड़ती हैं, काम क्रोध लोभ अहंकार त्यागना पड़ता है। तो परमात्मा कहते हैं कि अभी अभी तुमने त्यागा और अभी अभी तुम्हें मुझसे समीपता महसूस हुई, परमात्मा से समीपता महसूस हुई। ये एक प्रत्यक्ष फल भी है। आजकल साकार दुनिया में कहते हैं कि फल खाओ तो तंदुरुस्त रहेंगे, है ना। कहते हैं ना कि फ्रूट्स खाया करो ज़्यादा तो क्या होगा, आपके अंदर काफ़ी सारे विटामिन एंड मिनरल्स मिलेंगे आपको। हेल्दी रहने का साधन फल बताते हैं और आप बच्चे हर सेकंड प्रत्यक्ष फल खाते ही रहते हो। अच्छे कर्म की अच्छी आदतें अपने अंदर डेवलप करी, बुरी आदतों को त्यागा और उसका प्रत्यक्ष फल मिला, और साथ ही साथ औरों की सेवा करी, औरों को परमात्मा के साथ में जोड़ा, जिसको हम कहते हैं सेवन डेज कोर्स कराना। खाते ही रहते हो, इसलिए एवरहेल्दी हो ही। यदि आपसे कोई पूछे कि आपका क्या हाल चाल है, तो परमात्मा क्या कहते हैं? तो बोलो कि फरिश्तों की चाल है, मतलब बिल्कुल हल्के हैं मन से और खुशहाल हैं। कैसा हाल? खुशहाल हैं। ये तभी हो पाएगा जब हम परमात्मा की हर बात को मान रहे होंगे, सिर्फ कहने से नहीं होगा। omshanti.